नमस्कार, मैं हूँ USHA CHHABRA और मैं एक कहानीकार हूँ। बहुत वर्षों तक मैंने अध्यापन कार्य भी किया, तो मैंने ये पाया कि बच्चे हिंदी के लिए खासकर थोड़ा दूर दूर रहते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि हिंदी भाषा में अभी उनको इतनी रुचि जागृत नहीं हुई है। तो ये हम बचपन से कर सकते हैं। जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है तो उसको किसी भी भाषा के प्रति तब प्यार आता है या उसका इंटरेस्ट बढ़ता है जब भाषा में कुछ एक गुदगुदी सी होती है, उसे कुछ मज़ा आता है, कुछ आनंद सा आता है। तो एज अ पेरेंट या एज अ टीचर अगर हम छोटे से छोटी क्लास में ही, जैसे कि तीन से साल का बच्चा है, चार साल का बच्चा है, उस समय से ही अगर हम उसे ऐसे गीत, ऐसी कहानियां बताएं जिसमें कुछ साउंड्स है, कुछ कहानी है उसके अंदर, तो बच्चे भाषा की तरफ आकृष्ट होते हैं और वो आराम से उसको याद करते हैं और याद करते करते कई बार क्या होता है, वो भाषा अपना ली जाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी कविता सुनाने जा रही हूँ जिसमें कि एक छोटी सी कहानी भी छिपी है। तो बच्चों का इसमें कहानी भी हो गया और उसके साथ उनको कविता भी मिल गई। तो ये लिखी है निरंकार देव सेवक जी ने। आइए सुनते हैं कविता। बूढ़ी माई बूढ़ी माई उतर चांद से नीचे आई, मुन्ना के घर दावत खाई, लड्डू पूरी खीर मलाई, सारी चीजों को खा पीकर वह चल दी उड़कर अपने घर। हमने उसको आते देखा, हमने उसको जाते देखा, अब हम भी उड़कर जाएंगे, उसके घर दावत खाएंगे। तो यहाँ पर छोटे बच्चों को अधिकतर हम ऐसा कहते हैं कि वो देखो देखो चांद के अंदर एक बूढ़ी माई छिपी है, वो दिख रहा है ना, क्योंकि रुई का गोला जैसा दिखता है चांद, तो वहां पर हम एक शेप दिखा देते हैं उसमें कि कोई बूढ़ी माई है उसमें। अब हम कहते हैं कि वो मुन्ना के तुम्हारे घर दावत खाने आई है, है ना। तो मुन्ना के घर दावत खाई, लड्डू पूरी खीर मलाई। तो बच्चे को समझ आती कि दावत क्या होती है और उसमें क्या क्या बनाया जाता है, कुछ स्पेशल, कुछ अलग सा हम खाना खिलाते हैं उसमें, दावत उसी को कहते हैं। फिर जब वो उसे खा पी लिया तो वो उड़कर अपने घर चली गई। तो हमने उसको देखा आते हुए, हमने उसको जाते हुए देखा, तो अब हम भी उड़कर जाएंगे और उसके घर दावत खाएंगे। तो बच्चा है ना, इसमें इंटरेस्ट लेता है क्योंकि इसमें खाने पीने की चीजें हैं और दावत की बात उसको पता लगी और वो अपनी तरफ से भी कुछ ऐड कर देता है कि हम ये खाएंगे, हम वो खाएंगे। अगर आज के बच्चे हैं तो बोलेंगे मैगी खाएंगे, वहां जाके छोले भटूरे खाएंगे, व्हाटएवर। तो इस तरह की चीजें हैं जो हमें बच्चों के सामने लानी है, ऐसी कविताएं। और यहाँ पर देखिए जो किसी भी जो पंक्ति है उसमें अंत हो रहा है, जैसे माई, आई, खाई, मलाई, फिर उसके बाद खा पी कर, फिर अपने घर, तो रिदम है इसमें, है ना। तो देखा, फिर जाएंगे, फिर खाएंगे, इस तरह से क्या देख रहे हैं हम कि इसमें बच्चे को मजा आएगा। फिर वो अपनी तरफ से भी कुछ शब्द बताते हैं। तो हमारा काम है इस वक्त बच्चे की भाषा पर काम करना। तो जब हम ऐसे उनको इंटरेस्टिंग वे में ऐसी कुछ कविताएं देते हैं जिससे कि जो कि उनके रोजमर्रा की जिंदगी के साथ संबंधित है, खाने पीने की बातें, खेलने की बातें, कहानी की बातें, तो बच्चे भाषा की तरफ आकृष्ट होते हैं। तो आशा है कि आपको ये कविता पसंद आई होगी और आप अपने बच्चों के साथ इस तरह की और भी कविताएं करेंगे। इसे भी याद कराइएगा, इसे भी गुनगुनाइएगा बच्चे के साथ, तो आप देखेंगे बच्चे कितने सारे शब्द ऐसे ही सीख जाएंगे। आशा है आपको पसंद आई ये कविता। धन्यवाद।